तो आज जो मेरा टॉपिक है हम लोग इस टॉपिक की चर्चा करेंगे आज हम लोग वो टॉपिक होगा क्लास 11 के स्नैप सॉट बुक जो सप्लिमेंटरी डिडर है उस चैप्टर हम लोग पर चुके हैं इससे पहले अलबर्ट एंस्टाइंट एट स्कूल हमने एक चैप्टर पढ़ा था वी रिड़ देट और आज वी विल डिसकॉस अबाउन दा इंपोर्टेंट है तो चलिए जादा समय को ना वेस्ट करते हुए लेट्स बैक टू आवर टॉपिक तो चलिए फ्रेंड्स हम लोग अपने इंपोर्टेंट कोस्टेंज को डिसकस करते हैं और अलबर्ट एंस्टाइंट के यहां पे ने कुछ चुने हुए बहुत ही इंपोर्टेंट चलिए फर्स्ट कोस्टेंट पर आते हैं हम लोग फर्स्ट कोस्टेंट पर यह जो हमारा फर्स्ट कोस्टेंट आप लोग देख सकते हैं कि Mr.Boran was a test teacher आप लोग याद कुछी किजिए कि Mr.Boran थे वो कौन थे तो क्या history teacher थे इस ही वो geography teacher, English teacher और chemistry teacher, तो answer आपको मिलेगा कि he is history teacher, ठीक है? कौन थे Mr. Boron, तो history teacher थे जिनसे उनकी थोड़ी सी बातचीत भी startic पे हो गई थी आप लोग को याद होगा friends, मैंने बताया है ठीक है? चलिए, next question पर आते हैं हम लोग हमारा जो second question है उसको हम लोग देखते हैं second question क्या है? तो according to Albert, deaths are more important than facts and figures, यह बहुत ही important question है, याप कीजिए कि Albert Einstein को facts और figures से ज्यादा important क्या लगता है? तो ideas लगता है उनके इसाब से जो idea है जो विचार है, ने ने बुद्धि है, वो ज्यादा important होने चाहिए, rather than किसे facts और figures से, यानि जो स्वास्तविक्ता है हम लोग easily find in book, facts जो dates हम लोग याद रख सकते हैं लेकिन जो ideas है, वो नई नई चीजे हमारी दिमाग में आती है, तो हमें उस पे ज़्यादा ध्यान देना चाहिए, according to Albert and stand, okay, आप लोग पर चुके हैं चलिए friends, next question पर आते हैं आप लोग screenshot ले लीजिएगा, या फिर question को उतार लीजिएगा, ठीके friends चलिए, आगे आते हैं next question हमारा क्या है आप लोग देखिए, next question है Mr.Boran asked Albert to leave Mr.Boran जो है, Albert को क्या leave करने के लिए बोले क्या छोड़ने के लिए बोले तो क्या छोड़ने के बोलेगा स्कूल छोड़ने के लिए बोला था answer में दिखे, स्कूल छोड़ने के लिए बोला गया है ना तो village छोड़ने के लिए बोला गया ठीक है, friends यहाँ पर boron में N होगा, खुला सा ध्यान देख लिजेगा आप लोग S.P.L. ठीक है, चली, next question पर आते हैं, next question we have, next question क्या है, next question ज़िए क्या है, Albert Einstein's Dads teacher encouraged him a lot, अभी तो हम लोग उन्हें Mr. Boron के बारे में बढ़ा, जो उनको encourage नहीं किये, इसकोल से निकालने की बात कर रहें थे, लेकिन एक teacher वहाँ पे थे, और वो थे Maths teacher, Maths teacher, जिन्होंने क्या-क्या, Albert Einstein की जो potential है, जो इस तरह का वियर-वियर है, उनको encourage किया, कि नहीं प्रतेक व्रक्ति का एक अलग-अलग अपना nature होता है, ठीक है, चलिए, next question पर लोग आते हैं, next question है, Mr. Coach was Albert Einstein's desk teacher, आप लोग याद कीजे, friends विसे answer तो यहां दिखी रहा है, लेकिन फिर भी याद करने कोसिस कीजे, जो Maths Mr. Coach थे, जो थे, Albert Einstein के teacher, वो किस चीज़ के teacher थे, तो वो Maths के teacher थे, याद रखिएगा, वो Maths के teacher थे, ठीक है, friends, चलिए, हम लोग next question पर आते हैं, next question हमारा क्या है, Land lady did not allow him to play, जो land lady है, मतलब Albert Einstein जहां रहते हैं, वहां की जो मकान मालकिन है, वो क्या बजाने ने देती थी Albert को, स्यार बजाने का सोख था, ना उसको सितार बजाने का सोख था, और ना ही flute बजाने का सोख था, तो क्या बजाने का सोख था? byularn और by singularly बजाना उसको नहीं दिया जाता, आप लोग वाइलन देखे होंगे, ठीक है, picture-ومने जो इस तरह करके बजा जाता है, friends, आप लोग Всеίο, seventhinesby Albert कहते हैं कि वह चीजों को नहीं शिख सकते तो 피िट से नहीं सिख सकते वन्होंने कहा कि मैं हाट से दिल से नहीं सिख सकता यह उनका कहना है ना तो नो से ना तो हीट से और नहीं टंग से नहीं हाट से ठीक了 तो answer क्या हो जाएगा heart next question पर आप लोग आते हैं हमारा जो next question है वो question क्या है देखे friends death was the only friend of Albert in the city ठीक है पूरे सहर में Albert का जो एक friend था उनका नाम क्या था याद कीजिए very good उनका नाम था Yuri याद कीजिए Yuri ही था जो Albert का हर समय companion था साथ देता था ठीक है और जब Albert जो है Albert was leaving the school तो उसकी आखों में से थोड़े से आसू थे वो किसके लिए यूरी के लिए थे बस बाकी यूरी से उसको कुछ लगाओ नहीं था तो यूरी उसका अकेला दोस्त था ठीक है चलिए next question पर आते हैं हम लोग प्रिंगल आप लोग जानते कि प्रिंगल जो है वह अलबर्ट आइंस्टेंट एट इस्कोल जो है लिखे ठीक है चलिए next question question number 10 ठीक है यह क्या है head teacher informs Albert instant about his head teacher जो है school के head master है वो Albert को क्या सूचना देते हैं किस बारे में तो उसको इस बारे में सूचना देते हैं कि expression from the school यानि school से Albert को निकाला जा रहा है यह सूचना Albert को दिया गया या धनत अब दिया गया जब principal उनको बुलाए अपने पास यह सोचा कि हमको निकाला जा रहा है हम तो खुद ही यहां से निकलना चाहा रहे हैं ठीक है हमारा जो next question है वो हम लोग देखते हैं next question हमारा क्या है आप लोग देखिएगा friends next question है Einstein was fond of fond का मतलब होता है कि जिससे उसका लगा हुए जो वो पसंद करता है तो Einstein क्या पसंद करता था music या science या music and science दोनों या इन में से कोई नहीं none of these तो आपको याद होगा मैंने पढ़ाया है कि music और science दोनों जो है Albert Einstein को पसंद थे उनको वाइलन वजाना पसंद था तो इससे पता चलता है कि music से और science से दोनों चीज़ से उनका प्रेम था ठीक है चलिए next question की तरफ हम लोग बढ़ते हैं और यह आज का अंतिम question है friends हमारे लिए Albert of Yuri to arrange him Albert जो है Yuri से क्या arrange करने के लिए कहा था याद कीजिए क्या arrange करने के लिए कहा था जी हाँ very good एक medical certificate arrange करने के लिए कहा था Albert said that arrange a medical certificate for me because I am trying to leaving my school ठीक है वो मैं school छोड़ने की कोशिस कर रहा हूँ और इसके लिए मुझे यह medical certificate की बहुत जादा ज़रत है और वह medical certificate कौन बना के दिया था friends वह medical certificate जो डॉक्टर अर्नेस्ट है डॉक्टर बिंग अर्नेस्ट वह बना के दिये थे ठीक है friends आए बात समय में यह थे हमारे कुछ important questions जो हमें से exam में पुछे जाते हैं और we discussed about that हम लोग discuss कर चुके इसके बारे में ठीक है और अब आप लोग को यह वीडियो कैसा लगा जरूर बताईएगा जो जो मेरे चैनल पर नहीं आया है किर्पया मेरे चैनल को subscribe, like और share जरूर करिएगा friends और वीडियो कैसा लगा यह मुझे जरूर बताईएगा ठीक है औ और इसी तरह से आप लोग मेरे वीडियो को देखते हैं मेरे वीडियो को प्यार देते रहें बहुत बहुत धेंड़ेबाद थैंक्यू सो मुझ